हेलो फ्रेंड्स, तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे सी टेट Mathematics के कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास है the sum of LCM and HCF of 198, 137 and 108 is. तो हमने क्या करना है, सबसे पहले एचसीएफ निकालने हैं इन तीन नंबर्स के और उसका सम करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले एचसीएफ और एलसीएम निकालेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं 198 से। तो सबसे पहले इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लेंगे। तो पहले जैसे कि पता ही है इवन नंबर है तो टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा answer will be 99। After that अगर हम ध्यान से देखें तो इसको थ्री से डिवाइड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम थ्री से डिवाइड करेंगे और आंसर आ जाएगा हमारे पास 33। उसके बाद 33 को हम अगेन थ्री से डिवाइड करेंगे, answer will be 11 and the final answer फिर से 11 से डिवाइड करेंगे तो it will be a 1। तो अगर हम 198 को प्राइम फैक्टराइजेशन में लिखेंगे तो उसका आंसर आएगा 2, और इसको हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखेंगे तो 3 हमारा 2 टाइम्स आया तो आंसर क्या आ जाएगा 3 की स्क्वायर एंड लास्ट में 1 टाइम हमारे पास 11 आया तो यहाँ लिख देंगे 11। सिमिलरली अब हम 135 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो इसके लिए अगेन अब ध्यान से देखें तो ये 3 से डिवाइड हो सकता है क्योंकि लास्ट हमारे जो 3 डिजिट्स हैं उसमें आएगा 5 प्लस 3 प्लस 1, तो टोटल हमारा हो गया 9, तो 9 is divisible by 3, तो इसलिए हम इसको 3 से डिवाइड कर सकते हैं तो इसका आंसर आ जाएगा 45। अगेन अगर दोनों डिजिट्स को हम प्लस करेंगे तो आंसर will be 9, तो उसको अगेन 3 से डिवाइड कर सकते हैं तो जो इसका आंसर आएगा वो हमारा आ गया 15, और अगेन अगर 15 को 3 से डिवाइड करते हैं तो आंसर will be 5, और फाइनल अगर 5 को 5 से डिवाइड करेंगे आंसर will be 1। तो जो हमारा 135 है तो 135 को हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, तो 3, 3 अब हमारा 3 टाइम्स आया, 1 2 एंड 3, 3 टाइम्स आया तो ये आ जाएगा 3 into the power 3 and साथ में आ जाएगा हमारा 5। अब लास्ट हो गया हमारा 108। तो 108 को जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन में लिखेंगे तो अगेन इवन नंबर है तो 2 से डिवाइड कर देंगे तो हर आंसर will be 54। Again इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो हर आंसर will be 27। अब 27 जो है वो 2 पे तो डिवाइड होगा नहीं, तो ये डिवाइड होगा हमारा 3 पे। तो नेक्स्ट इसको 3 से डिवाइड करेंगे और answer will be a 9 and again 3 से डिवाइड करेंगे आंसर आ जाएगा 3, और लास्ट टाइम फिर से 3 से डिवाइड करेंगे तो आंसर will be 1।
तो 108 को अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन में लिखेंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? टू। अब टू हमारे पास दो टाइम आया तो ये क्या आ जाएगा? टू की स्क्वायर एंड जो थ्री है वो हमारा थ्री टाइम्स आया तो यहाँ आ जाएगा three to the raise power three. ठीक है, अब हमने तीनों नंबर गिवन नंबर्स को उनकी प्राइम फैक्टराइजेशन फॉर्म में लिख लिया। अब एच सी एफ फाइंड करने के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है कि जो इनमें कॉमन नंबर है उसको हमने चेक करना है कि इन, इनका कॉमन फैक्टर कौन सा आ रहा है। देखो देखो यहाँ पर टू है बट टू जो है वो 135 में नहीं आएगा तो टू हमारा एच सी एफ नहीं हो सकता। नेक्स्ट अगर चले थ्री और थ्री अब तीनों में आ रहा है, that means three हमारा एच सी एफ हो सकता है। बट इसमें हमने देखना होता है कि थ्री एस की जो सबसे लोएस्ट पावर है वो कितनी है। तो पहले में थ्री की लोएस्ट पावर कितनी है? टू, अगले में कितनी है? थ्री, और लास्ट में भी कितनी है? थ्री की पावर मैक्सिमम थ्री। बट हमने सबसे लोएस्ट पावर लेनी है और लोएस्ट पावर क्या आ जाएगी? Three square. अब नेक्स्ट देखेंगे क्या इलेवन सभी में आ रहा है, तो इलेवन सिर्फ पहले में आ रहा है, ना सेकंड में आ रहा है ना थर्ड में आ रहा है। और इसी तरीके से जो फाइव है वो भी सिर्फ सेकंड में आ रहा है, फर्स्ट और थर्ड में नहीं आ रहा। तो जो एच सी एफ हमारा होगा वो हो जाएगा थ्री की पावर स्क्वायर that is nine. और सिमिलरली हम निकालेंगे एलसीएम निकाल लेंगे। अब एलसीएम के लिए भी हमने सेम ही करना है, बस हम क्या करेंगे सभी की मैक्सिमम पावर लेंगे। सबसे पहले जितने भी हमारे पास फैक्टर्स हैं, कौन कौन से फैक्टर है पहले वो लिख लो। टू फैक्टर है, उसके बाद थ्री है एक, उसके बाद फाइव है और सबसे लास्ट पे क्या है इलेवन। मतलब हम सभी में देख लेंगे कि इसके कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिनसे ये नंबर्स डिवाइड हो रहे हैं। तो answer is two, three, five and eleven. तो अब इसमें हमने इसकी मैक्सिमम पावर देखनी है। अब अगर देखा जाए कि टू की इन सभी में टू की मैक्सिमम पावर कितनी है तो वो हमारा ये रहा टू की पावर टू, तो हम टू स्क्वायर कर देंगे। थ्री देखेंगे तो थ्री की जो मैक्सिमम पावर आ रही है वो थ्री की पावर थ्री ही आ रही है इन दोनों में, तो थ्री की पावर क्या लेंगे हम थ्री। एंड सिमिलरली फाइव और इलेवन की जो मैक्सिमम पावर आ रही है वो सिर्फ वन ही आ रही है, तो फाइव और इलेवन की पावर आ जाएगी हमारी वन। तो फर्दर ये हमारा क्या आ गया फोर इंटू थ्री की पावर थ्री आ गया ट्वेंटी सेवन, नेक्स्ट आ गया हमारा फाइव इंटू इलेवन, और जब नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा रिजल्ट कुछ आएगा फाइव नाइन फोर जीरो। अब हमारा क्वेश्चन क्या था, sum of LCM and HCF. तो sum of LCM plus HCF हमारा क्या आ जाएगा five nine four zero plus nine, तो it will be five nine four nine. तो अगर देखा जाए तो ये ऑप्शन नंबर कौन सी है थ्री, तो option number three is our right answer.
नेक्स्ट चलते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। अब सेकंड क्वेश्चन में देखा जाए तो इसमें बोला गया बोला गया है the value of this is. तो हमारे पास कुछ अंडर रूट वाले टर्म्स दी गई हैं, इनकी हमने वैल्यूज फाइंड करनी है। तो सबसे पहले तो हम similarly 540 under root divide by under root double three eight divided by under root one two five divided by under root two four five. तो हमने इस टर्म को लिख लिया। नाउ जब हम इसको सॉल्व करेंगे, हम 450 को क्या लिख सकते हैं? अगर इसको 450 को 2 से डिवाइड करें तो our answer will be two into double two five, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। सिमिलरली अगर डबल थ्री एट को हम डिवाइड करेंगे 2 के साथ तो our answer will be two into one six nine. अब अगर ध्यान से देखें तो जो अंडर रूट में डबल टू फाइव है या वन सिक्स नाइन है, इनके ऑलरेडी हमें हमें अंडर रूट पता होते हैं। तो ऐसे हम करेंगे नेक्स्ट के साथ, जो 125 है इसको हम 25 इंटू फाइव लिख सकते हैं। और यहाँ से हमें थोड़ा हिंट मिल जाएगा कि अगर देखो यहाँ पर भी हमारे पास अंडर रूट टू और अंडर टू अलग से है, क्योंकि 125 और 169 का अंडर रूट हमें पता होता है। तो सिमिलरली अगर यहाँ पे 25, 25 का अंडर रूट भी पता है, तो यहाँ पर 5 है, तो ऑब्वियसली 245 को भी हमें क्या करना पड़ेगा, 5 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे our answer will be 49 into five. That means हम 245 को इस टर्म में लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट क्या करना है हमने, यहाँ पर अंडर रूट टू अलग आ जाएगा और हमारा 225 का जो अंडर रूट है वो कितना आ जाएगा, 15। तो हम इसको बाहर निकाल लेते हैं, 15 इंटू अंडर रूट टू और 169 का क्या आ जाएगा, 13 अंडर रूट टू। सिमिलरली अगर यहाँ से देखा जाए तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, 5 अंडर रूट फाइव और नीचे वाले से 49 है और 49 का अंडर रूट क्या होता है, 7, तो यहाँ पर आ जाएगा 7 under root five. Under root two से under root two cancel, under root five से अंडर रूट फाइव कैंसिल, तो हमारा जो आंसर है वो आ जाएगा 15 डिवाइड बाय 13 और डिवाइड बाय 5 ओवर 7। और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम क्या करेंगे, पहले तो 15 ओवर 13 एज it लिख लेंगे और डिवाइड है तो इसको मल्टीप्लाई में चेंज कर देंगे और जो लास्ट वाली टर्म होती है वो हो जाती है रेसिप्रोकल्स। तो हमारा कुछ आंसर आ जाएगा 15 over thirteen into seven over five. और यहाँ पे कहेंगे 5 को 15 से डिवाइड किया तो आंसर will be या 3, 3 इंटू सेवन आंसर है 21 और नीचे डिनोमिनेटर में क्या है हमारा 13, तो our answer will be 21 over thirteen. So third is the right answer, ये हमारा सही आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अब इस क्वेश्चन में हमें बोला गया है हमें टू वैल्यूज ए और बी की वैल्यूज गिवन है, ऑलरेडी गिवन है, तो उन्हें फाइंड फाइंड करने को बोला है A plus B inverse into A inverse plus B inverse. तो इसकी वैल्यू हमने फाइंड करनी है। तो सबसे पहले यही करेंगे। सबसे पहले हमारे पास क्या है, ए, तो ए की वैल्यू है हमारे पास five over eleven, next plus B की वैल्यू है हमारे पास थ्री बाई सेवन, तो इसका कर लेंगे हम सबसे पहले इनवर्स कर लेंगे। उसके बाद इसको मल्टीप्लाई करेंगे A inverse plus B inverse, तो ए इनवर्स हो जाएगा हमारा फाइव ओवर इलेवन का इनवर्स और बी इनवर्स हो जाएगा हमारा थ्री ओवर सेवन का इनवर्स। इसको हम एक ब्रैकेट में लिख लेंगे। तो सबसे पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लें तो आंसर कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा हमारा eleven into seven that is seventy seven. अब सेवन को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे फाइव के साथ और इलेवन को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा थर्टी फाइव प्लस थर्टी थ्री, और इस सब का इन्वर्स करेंगे। नेक्स्ट अब इनका इन्वर्स करेंगे का कर देंगे तो फाइव ओवर इलेवन का इन्वर्स क्या हो जाएगा, eleven over five plus three over seven का इन्वर्स क्या हो जाएगा, सेवन ओवर थ्री, राइट। तो साथ साथ में इसको पहले को सॉल्व कर लें, thirty five plus sixty thirty three कितना होता है, सिक्सटी एट, तो इसका सिक्सटी एट आ जाएगा और डिवाइड बाय आ जाएगा सेवेंटी सेवन। हमें इसका इन्वर्स करना है और साथ वाले का क्या करें, एलसीएम लें, तो यहाँ पर फाइव और थ्री का एलसीएम कितना आ जाएगा हमारे पास फिफ्टीन, और इसको जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन इंटू थ्री हमारा आ जाएगा thirty three plus seven into five आ जाएगा हमारे पास थर्टी फाइव। तो नेक्स्ट सबसे पहले जो सिक्सटी एट ओवर सेवेंटी सेवन का इन्वर्स निकालेंगे तो आंसर आ जाएगा सेवेंटी सेवन ओवर सिक्सटी एट। अब जो साथ वाला है ऊपर हमारा सिक्सटी एट बनेगा और नीचे कितना बन जाएगा फिफ्टीन, तो सिक्सटी एट से सिक्सटी एट हो गया कैंसिल, तो our answer will be seventy seven over fifteen, और देयरफॉर जो फोर्थ ऑप्शन है वो हमारी इसमें क्या हो जाएगी, राइट वन। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। तो जो ये क्वेश्चन है इसमें उन्होंने बोला which of the following is are not true. तो याद रखना यहां पर है not true, मतलब ये सही नहीं होने चाहिए। अबाउट द नेचुरल नंबर्स, कि नेचुरल नंबर्स के बारे में नीचे लिखी गई कौन सी स्टेटमेंट जो है वो गलत है। अगर पहली क्वेश्चन पे ध्यान दें, every prime number is an odd number, तो प्राइम नंबर अगर लिख लें तो प्राइम नंबर कौन कौन से होंगे, two, three, five, seven and so on. तो according to our first condition every prime number is an odd, but जो टू है, टू हमारा इकलौता ऐसा प्राइम नंबर है जो इवन नंबर में आता है, that means first हमारी कंडीशन जो है वो फॉल्स हो गई, not true. अब आते आप बारी आई है सेकंड की, और यहां पर है all even numbers are composite numbers. तो अगेन यहां पर टू तो हमारा प्राइम नंबर हो गया, तो फिर सारे के सारे जो इवन नंबर्स हैं वो कंपोजिट नंबर नहीं बने।
सारे हमारे जो इवन नंबर है कंपोजिट नंबर नहीं बने, तो ये स्टेटमेंट भी हो जाएगी हमारी रॉन्ग। अगला आ गया थर्ड। थर्ड पे है the sum of two prime number is always an even number. अब सम ऑफ प्राइम नंबर, अब बाकियों के लिए तो ये बात ट्रू है कि अगर दो ऑड को हम प्लस करेंगे तो एक इवन नंबर आ जाएगा, बट टू हमारा प्राइम नंबर है, तो अगर टू प्लस थ्री या टू के टू में से कोई भी और ऐड करोगे तो आंसर हमारा ऑड आएगा, तो ये स्टेटमेंट भी हमारी गलत हो जाती है। और अब लास्ट देखते हैं, अगर if an even number is divide by two the quotient is always odd. अब let us suppose हम कोई भी इवन नंबर ले लें, मान लो हम 16 ही ले लेते हैं और 16 को अगर 2 से डिवाइड करते हैं तो जिसका, जिस, जो इसका आंसर है वो कितना आ जाएगा 8। और इन्होंने तो बोला था कि it is always odd, but हमारे पास क्या आ रहा है इवन, that means ये स्टेट भी हमारी, ये स्टेटमेंट भी हमारी गलत हो गई। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सारी की सारी स्टेटमेंट्स गलत हो गई हैं, तो ऑप्शन में जो हमारा ऑप्शन नंबर 3 है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाँ जी, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, तो हमने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड करनी है। तो ऑप्शन नंबर 1 जो है वो है फॉर एनी टू इंटीजर, और जो इंटीजर है ये हमारे दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, यानी कि हम कोई भी इंटीजर ले सकते हैं। हमने क्या फाइंड करना है, ए क्रॉस माइनस बी। तो अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन कि अगर दो इंटीजर्स लें और उनको प्रोडक्ट करें ए क्रॉस माइनस बी के जैसे, तो वो ऑलवेज क्या आएगा, नेगेटिव। इसके लिए मान लो ए की वैल्यू हमारे पास है 2 और जो हमारा बी है उसकी वैल्यू है माइनस टू। तो अगर हम ए क्रॉस माइनस बी करें तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, 2 मल्टीप्लाई नेगेटिव ऑफ माइनस टू, तो answer will be two into two, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा हमारा पॉजिटिव, तो हमारा आंसर कितना आ गया 4, और हमारा आंसर आ गया पॉजिटिव आया, बट यहाँ था always negative, that means first statement हमारी क्या हो गई, रॉन्ग। अब सेकंड में देखो, the difference of two negative integers can not be positive. तो यहाँ पर हमने डिफरेंस करना है वो भी दो नेगेटिव इंटीजर्स का। अब नेगेटिव इंटीजर्स जो मर्जी मान लो, सो let us suppose हम पहला मान लेंगे माइनस टू और दूसरा मान लेंगे माइनस फाइव। हमारे पास ये दो इंटीजर्स हैं, अब इनका क्या करना है डिफरेंस, तो यहाँ पर नेगेटिव लगा देंगे, तो इसका आंसर क्या आएगा माइनस टू माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, आंसर आ जाएगा 5। तो माइनस टू प्लस फाइव और our answer will be, our answer will be positive 3। तो आंसर तो पॉजिटिव आ गया। तो यहाँ लिखा था can not be positive, that means ये भी हमारी क्या हो गई, गलत हो गई।
अब चलते हैं थर्ड ऑप्शन की ओर। Product of negative integers with another negative integer will give an integer smaller than both of the integers. मान लो कि हमारे पास प्रोडक्ट है, product of negative integer with another negative integers. एक हम मान लें माइनस वन और एक मान लें माइनस टू, और इन दोनों की क्या, क्या करवानी है हमने, प्रोडक्ट, दोनों को मल्टीप्लाई करवा दें तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, पॉजिटिव टू। अब पॉजिटिव टू वो माइनस वन से भी बड़ा है और माइनस टू से भी बड़ा है, पर यहां तो क्या लिखा था, smaller than the both integers, यानी कि ये ऑप्शन भी हमारी हो गई गलत। अब चलते हैं लास्ट ऑप्शन की ओर। Product of negative integer with positive integer will be integer less than zero, यानी कि अगर हम एक पॉजिटिव को और एक नेगेटिव इंटीजर्स को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, उनकी प्रोडक्ट करेंगे, तो जो आंसर है वो जीरो से छोटा आना चाहिए। तो इसके लिए भी चलो हम एक माइ एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव ले लेंगे। सबसे पहले माइनस टू ले लें और एक हम ले लेते हैं मल्टीप्लाई करने के लिए पॉजिटिव टू। अब अगर इन दोनों का प्रोडक्ट करें हम, माइनस टू और पॉजिटिव टू का अगर प्रोडक्ट करें तो answer will be a minus four, और यस माइनस फोर जो है वो जीरो से छोटा होता है। तो इस तरीके से चाहे तो आप एक और एग्जांपल ले सकते हो, minus one into positive two, तो एक हमारा नेगेटिव हो गया, एक हमारा पॉजिटिव हो गया, और अगर इनकी प्रोडक्ट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, अगेन माइनस टू आएगा, और यस माइनस टू अगेन हमारा क्या हो जाएगा, less than zero, that means fourth option is right one. तो आज की वीडियो यहीं खत्म करते हैं। Thanks for watching.